नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 4 March 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे क्लाइमेट चेंज से संबंधित, दूसरा वुमेन राइट्स और तीसरा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article climate change से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम शामिल करेंगे इस आर्टिकल की डिस्कशन में। सबसे पहले बात करते हैं कंटेक्स्ट की। देखो, पिछले हफ्ते की बात है, यूएसए के टेक्सास शहर में एक्सट्रीम कोल्ड देखने को मिला, बहुत ज़्यादा सर्दी देखने को मिली, बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरी और लाइट भी चली गई। लाखों लोग वहां पर पावर से वंचित हो गए। इसी साल की शुरुआत में जर्मनी में बहुत ज़्यादा नेगेटिव टेम्परेचर देखने को मिला, वहां भी बहुत ज़्यादा सर्दी देखने को मिली और हमारे उत्तराखंड में भी ग्लेशियर फ्लडिंग देखने को मिली। अक्सर देखा जाता है कि पॉलिसी मेकर्स के द्वारा या फिर कुछ लोगों के द्वारा कह दिया जाता है ये एक्ट ऑफ गॉड है, यानी ये भगवान की मर्जी है जिसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। बट देखो, ये एक्ट ऑफ गॉड नहीं है, ये ह्यूमन मेड डिजास्टर्स हैं। कैसे? देखो, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, धरती का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ये सारी घटनाएं हो रही हैं। टेक्सास की घटना या फिर जर्मनी में जो नेगेटिव टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हो गया, साइंटिस्ट के अनुसार ये पोलर वोर्टेक्स में डिसरप्शन का नतीजा है। पोलर वोर्टेक्स में डिसरप्शन, देखो बेसिक्स की बात हम कर लेते हैं। मान लीजिए ये अर्थ है, प्लीज ड्राइंग पे मत हंसिएगा आप। ये अर्थ है, यहाँ पे है नॉर्थ पोल और यहाँ पे है साउथ पोल। तो दोनों पोल्स पर अर्थ से 10 किलोमीटर से लेके 50 किलोमीटर की हाइट के बीच स्ट्रेटोस्फीयर में हवाएं चलती हैं। सर्दियों में ये हवाएं काफ़ी मजबूत होती हैं। ये हवाएं चलती हैं काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यहाँ पर और यहाँ पर, दोनों पोल्स पर स्ट्रेटोस्फीयर में 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर के बीच काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हवाएं चलती हैं। सर्दियों में काफ़ी स्ट्रोंग होती हैं ये हवाएं और गर्मियों में कमज़ोर होती हैं। ये पोलर वोर्टेक्स है। एज सच देखो, पोलर वोर्टेक्स से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लाइमेट चेंज के कारण, क्योंकि आर्कटिक और अंटार्कटिक का टेम्परेचर जो है बढ़ रहा है ग्लोबल वार्मिंग के कारण, तो सर्दियों में इस पोलर वोर्टेक्स में डिसरप्शन आ रहा है काफ़ी फ्रीक्वेंटली। तो पोलर वोर्टेक्स फेनोमेनन में डिसरप्शन के कारण यहाँ का नॉर्थ पोल और साउथ पोल में जो बहुत ज़्यादा बर्फ होती है, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा कम होता है, वो हवाएं फिर थोड़ा नीचे आ जाती हैं।
अब इसी कारण से यूरोप और यूएसए के कुछ इलाकों में बहुत ज़्यादा सर्दी देखने को मिलती है। एक बार आप इसमें देख लीजिए, ये है पोलर वोर्टेक्स और यहाँ पर लो प्रेशर एरिया बनता है, काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हवाएं चलती हैं और इस फेनोमेनन में डिसरप्शन के कारण आसपास के एरियाज में बर्फ़ काफ़ी ज़्यादा गिरती है। देखो जर्मनी में 80 सेंटीमीटर तक की बर्फ़ की परत जम गई, इसी साल की शुरुआत की बात है। तो आप बताइए ये एक्ट ऑफ गॉड है या फिर ह्यूमन मेड डिजास्टर है? हमारे देश में 2013 में ग्लेशियल फ्लडिंग देखने को मिली थी, उसमें 6000 लोगों की डेथ हो गई उत्तराखंड में। और यूनाइटेड स्टेट्स में भी पिछले कुछ सालों में एवलांचेस यानी हिमस्खलन काफ़ी ज़्यादा होने लगा है। देखो एक और चीज़, <coughs> सॉरी, मान लीजिए ग्लेशियर की जो बर्फ है वो पिघलती है तो इससे ग्लोबल वार्मिंग और भी ज़्यादा बढ़ती है। कैसे? क्योंकि एक टर्म आपने सुनी होगी एल्बिडो इफेक्ट। एल्बिडो का मतलब होता है कितनी सनलाइट किसी सरफेस पर गिरकर बिना एब्जॉर्ब हुए वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है। एल्बिडो को देखो हम जीरो से लेके एक के बीच काउंट करते हैं। अगर देखो स्नो का एल्बिडो 0.85 है, इसका मतलब 85% सनलाइट जो है अगर स्नो पर गिरती है तो वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है, सिर्फ 15% एब्जॉर्ब होती है। ग्रास का एल्बिडो है 0.25, इसका मतलब है सिर्फ 25% सनलाइट ही वापस रिफ्लेक्ट हो पाती है, 75% एब्जॉर्ब हो जाती है। तो स्नो का एल्बिडो ज़्यादा मतलब स्नो पर अगर सनलाइट गिरती है तो रिफ्लेक्शन सनलाइट का ज़्यादा होगा। सनलाइट अगर बर्फ पर गिरती है तो ज़्यादातर जो सनलाइट है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, सनलाइट एब्जॉर्ब नहीं होती। लेकिन मान लीजिए पहले यहाँ पे ग्लेशियर था, अब ग्लेशियर की बर्फ पिघल गई, अब यहाँ पे लैंड बच गया, तो फिर इस लैंड पर सनलाइट अगर गिरेगी तो ज़्यादातर जो सनलाइट है वो रिफ्लेक्ट नहीं होगी, पहले के अपेक्षा कर ज़्यादा सनलाइट एब्जॉर्ब होगी। अब ज़्यादा सनलाइट एब्जॉर्ब होगी तो मतलब अर्थ का टेम्परेचर और ज़्यादा बढ़ेगा, यानी ग्लोबल वार्मिंग जो है वो और ज़्यादा बढ़ेगी। ये भी एक बड़ी दिक्कत है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो समस्या काफ़ी ज़्यादा गंभीर है, बट जब कोविड नाइन्टीन आया तो विभिन्न देशों ने बहुत ज़्यादा सीरियसनेस दिखाई, गंभीरता दिखाई कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस से निपटने में, बट उतनी ही गंभीरता क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए विभिन्न देश नहीं दिखा रही हैं। कोविड नाइन्टीन जब आया था तो विभिन्न देशों ने लाखों ट्रिलियन डॉलर्स मोबिलाइज किए ताकि इस महामारी से निपटा जा सके, लेकिन ऐसी सीरियसनेस, ऐसा रिस्पॉन्स क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए भी दिखना चाहिए। इसके बाद बात की जाती है क्या करना चाहिए। देखो India की बात करें, India फिलहाल थर्ड लार्जेस्ट कार्बन एमिटर है चाइना और यूएसए के बाद।
India को भी स्ट्रॉन्ग एक्शन लेना चाहिए कोल और पेट्रोलियम के यूज को पूरी तरह से धीरे धीरे खत्म करने के लिए, और रिन्यूएबल एनर्जी के कंट्रीब्यूशन को धीरे धीरे इंक्रीज करना चाहिए काफ़ी तेजी से। चाइना ने देखो अनाउंस कर दिया है कि 2060 आते आते चाइना में कार्बन न्यूट्रलिटी आ जाएगी, मतलब चाइना से जितना कार्बन एमिट होगा उतना ही एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो नेट कार्बन एमिशन जीरो होगा। जापान और साउथ कोरिया ने बोला है कि हम हमारे देश में कार्बन न्यूट्रलिटी लेकर आएंगे 2050 से पहले, बट India ने अभी तक ऐसा कोई टारगेट नहीं रखा है। होना तो देखो ये चाहिए कि जिस प्रकार से, जिस तेजी से क्लाइमेट चेंज से संबंधित डिजास्टर्स आ रहे हैं, विभिन्न देश अपने टारगेट को 10-10 साल एडवांस कर दें। चाइना बोले हम 2050 में कार्बन न्यूट्रलिटी लेके आएंगे, साउथ कोरिया जापान ये भी 10 साल आगे करके 2040 को कर दें टारगेट, जबकि India तो ऐसा कुछ कर ही नहीं रहा है। और India देखो क्लाइमेट चेंज संबंधित डिजास्टर से काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल है, पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है India में जो कोस्टल इलाकों में रहती है, और हमारे देश का एक बड़ा वर्ग ऐसा है जो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है, और एग्रीकल्चर में भी आपको पता है रेन जो है काफ़ी ज़्यादा इरेगुलर हो गई है। एचएसबीसी ने 67 नेशंस की एक लिस्ट निकाली थी और इन देशों को रैंकिंग दी गई थी क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी के आधार पर। India को कौन सा स्थान दिया गया था? टॉप। एचएसबीसी के अनुसार India सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है क्लाइमेट चेंज से। जर्मन वॉच ने भी ऐसी ही लिस्ट निकाली थी क्लाइमेट रिस्क संबंधित, और इसमें India को पांचवां स्थान दिया गया था आउट ऑफ 181। बट बावजूद इसके सरकार क्लाइमेट चेंज से संबंधित खतरों से निपटने के लिए काफी कम खर्च कर रही है। देखो हमें ना सिर्फ क्लाइमेट मिटिगेशन पे ध्यान देना है बल्कि क्लाइमेट एडेप्टेशन पे भी ध्यान देना है। क्या फर्क है मिटिगेशन और एडेप्टेशन के बीच, क्या फर्क है मैं आपको बताता हूं। मिटिगेशन का मतलब देखो ये है, अभी जो एमिशंस ज्यादा हो रहा है इसे कम करना ताकि क्लाइमेट चेंज कम से कम हो। और एडेप्टेशन का मतलब ये है कि क्लाइमेट चेंज ऑलरेडी जो थोड़ा बहुत हो रहा है, थोड़ा बहुत नहीं ज्यादा ही हो रहा है, तो वो तो होगा ही। तो इस सिचुएशन को समझ के कि हाँ अब इसे रिवर्स करना काफी मुश्किल है। जैसे देखो बारिश कई बार तो ऐसी होती है मानसून सीजन में एक दो दिन में ही काफी ज्यादा बारिश हो जाती है, कई बार तीन तीन महीने बारिश नहीं होती। तो ये जो हो रहा है तो इसे रियलिटी मान के इस सिचुएशन से निपटना, जैसे ऐसे सीड्स को डेवलप करना जो ड्रोट रेसिस्टेंट हो, ये है क्लाइमेट एडेप्टेशन। समझ गए? एडेप्टेशन मतलब सिचुएशन को एक्सेप्ट करके अब उससे निपटने के लिए कदम उठाना, मान लेना, उसके अनुसार अपने आप को एडेप्ट करना। मिटिगेशन मतलब और ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से रोकना, एमिशंस को कम करना। तो दोनों चीजों पे India को ध्यान देना होगा, ना सिर्फ India को बल्कि सभी देशों को ध्यान देना होगा।
और इसके लिए देखो क्लाइमेट फाइनेंस को मोबिलाइज करने की आवश्यकता है, एक प्रॉपर टाइमलाइन ड्रा करने की आवश्यकता है कार्बन न्यूट्रलिटी से संबंधित। कब India में वह सिचुएशन आएगी जब हम नेट जीरो कार्बन एमिशन को इंश्योर कर पाएंगे। तो क्लाइमेट रिस्क से निपटने के लिए ना सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को बल्कि स्टेट गवर्नमेंट्स को भी अपना जो एलोकेशन है वो इंक्रीज करना चाहिए। लेकिन देखो चिंता की बात यह है कि उत्तराखंड की गवर्नमेंट हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हाइड्रो इलेक्ट्रिक और रोड प्रोजेक्ट्स से जुड़े जो सेफगार्ड्स हैं, जो रूल्स हैं, उनको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के बजाय कमज़ोर बनाते जा रहे हैं। अब रूल्स कमज़ोर होंगे तो और ज़्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स बनेंगे, और ज़्यादा नुकसान हो सकता है कल को कोई डिजास्टर आ जाती है तो। इवन केरला की सरकार ने भी इकोलॉजिकली सेंसिटिव प्लेसेस में डैम कंस्ट्रक्शन या फिर माइनिंग संबंधित जो रूल्स हैं उनको कमज़ोर बना दिया और इसका नतीजा ये निकला 2018 में और 2019 में मैसिव फ्लड्स देखने को मिली केरला में। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है अगर देखो सस्टेनेबल ग्रोथ को इंश्योर करना है तो टाइमली क्लाइमेट एक्शन लेना होगा, सरकार को विभिन्न डॉट्स को कनेक्ट करना होगा जैसे carbon emissions, atmospheric warming, melted glaciers, melting glaciers, extreme floods, storms, इन सबका आपस में रिलेशन है जिसको रिकॉग्नाइज करके सरकार को टाइमली एक्शन लेना होगा और तभी सस्टेनेबल ग्रोथ इंश्योर की जा सकती है। अदरवाइज ये उत्तराखंड और टेक्सास जैसी घटनाएं हैं ये फ्यूचर में भी आ सकती हैं। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया क्लाइमेट चेंज से संबंधित। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा वुमेन राइट्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल में। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र गवर्नमेंट के एक एम्प्लॉई जिन पर रेप का आरोप था उनसे पूछा, क्या आप उस लड़की से शादी करोगे जिससे रेप करने का आरोप था उस महाराष्ट्र सरकार के एम्प्लॉई के ऊपर? ऐसा क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पूछा गया रेप एक्यूज्ड से कि आप रेप विक्टिम से शादी करोगे। तो इसी को लेके ये पूरी कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई है। दो केस स्टडीज हैं। एक तो देखो मोहित सुभाष चौहान केस, ये वही केस है जिसमें chief justice of India S A Bobde ने रेप एक्यूज्ड के वकील से पूछा, हम आपको फोर्स नहीं कर रहे हैं लेकिन पूछ रहे हैं कि क्या आप रेप विक्टिम से शादी करोगे? क्योंकि देखो आरोप ये था रेप एक्यूज्ड पर कि रेप एक्यूज्ड ने शादी का झांसा देकर विक्टिम से कई बार रेप किया, लेकिन रेप एक्यूज्ड ने मना कर दिया। रेप एक्यूज्ड के द्वारा कहा गया कि मैं ऑलरेडी मैरिड हूं। दूसरी केस स्टडी, एक और केस में देखो सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने एक रेप एक्यूज्ड मैन के अरेस्ट पर रोक लगा दी उस मैन के ऊपर आरोप ये था कि उसने शादी का प्रोमिस करके विक्टिम को ब्रूटली एंड सेक्सुअली अब्यूज किया। इस केस में चीफ जस्टिस ऑफ India ने लड़की के वकील से पूछा, जब दो लोग हस्बैंड और वाइफ के तरह साथ में रह रहे हैं तो हस्बैंड कितना भी ब्रूटल है, क्या आप उनके बीच में हुए सेक्सुअल सेक्सुअल इंटरकोर्स को रेप कह सकते हो? तो ये बात चीफ जस्टिस ऑफ India के द्वारा लड़की के वकील से पूछी गई और उसके बाद बड़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई। राइटर के द्वारा क्रिटिसाइज़ किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ India को उनके इस प्रकार के रिमार्क्स के लिए। राइटर कहते हैं, देखो दोनों क्राइम्स में क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2013 के अनुसार सज़ा मिलनी चाहिए और justice J S Verma committee report ने ये क्लियर किया था कि इस प्रकार के क्राइम्स में रिलेशनशिप कैसी भी हो, चाहे मैरिज वाली रिलेशनशिप हो या फिर कोई दूसरी रिलेशनशिप हो, वो रिलेशनशिप डिफेंस नहीं हो सकती सेक्सुअल वायलेशन के लिए। मतलब आप रिलेशनशिप का हवाला नहीं दे सकते कि जो कुछ हुआ वो इस रिलेशनशिप में हुआ, इस वजह से क्राइम बनता नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता। तो इश्यूज़ की बात करें, सुप्रीम कोर्ट जो है वो लड़की के राइट्स को प्रोटेक्ट करने में असफल साबित हुई है इन दोनों केसेस में, और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक्यूज्ड को ये बोलना या तो आप शादी कीजिए या फिर जेल जाइए, ये गलत है। राइटर ये भी कहते हैं, देखो जब ऊंचे पदों पर बैठे लोग इस प्रकार की स्टेटमेंट्स देते हैं तो मिसोजिनी यानी hatred of woman, patriarchal mindset, blaming the victim for rape, इन सब इश्यूज के अगेंस्ट जो लड़ाई है बल्कि कमजोर होती है। ये जो लड़ाई है वो इक्वालिटी की है, ये और ज़्यादा चैलेंजिंग भरी हो जाती है जब ऊंचे पदों पर बैठे लोग इस प्रकार की स्टेटमेंट्स देते हैं। इसके बाद आर्टिकल में दो और केसेस की बात की जाती है। एक सी आर वर्सेस यूके, इस केस में European commission of human rights ने कहा था एक रेपिस्ट रेपिस्ट ही है, उसकी चाहे विक्टिम के साथ कोई भी रिलेशनशिप हो, चाहे हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप हो या फिर कोई दूसरी रिलेशनशिप हो। 2013 में Simbhu and others versus state of Haryana case में सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था अगर देखो रेपिस्ट के द्वारा विक्टिम से शादी का ऑफर दिया जाता है तो भी लॉ के अनुसार जो सजा होनी चाहिए रेपिस्ट को उसे कम नहीं किया जा सकता। कंक्लूजन में कहा जाता है निर्भया केस के जो घाव हैं वो देखो अभी भी भरे नहीं हैं, लेकिन हाल फिलहाल में यूपी में और कुछ दूसरे स्टेट्स में रेप की काफ़ी घटनाएं सामने आई हैं और उन केसेस को किस प्रकार से प्रशासन के द्वारा हैंडल किया गया उस पर भी सवालिया चिन्ह लगे हैं। और ऐसे कंटेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस प्रकार की टिप्पणी देना, इससे महिलाओं के जो राइट्स हैं वो कमज़ोर होते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। Next article ease of doing business से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम शामिल करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। क्या कंटेस्ट है? देखो, पिछले साल दो फैसले परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने India के अगेंस्ट दिए, एक वोडाफोन के केस में और दूसरा केरन एनर्जी के केस में। दोनों को हमने डिटेल से डिस्कस किया था उस समय। वोडाफोन, अच्छा, दोनों जो मामले हैं ये देखो रिट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन से संबंधित हैं कि भारत सरकार ने रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगाया, तो ये दोनों जो कंपनीज हैं ये India के रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स से संबंधित डिसीजन के against permanent court of arbitration में गई और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने दोनों मामलों में India के अगेंस्ट डिसीजन दिया। वोडाफोन के केस में हालांकि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने पेनल्टी लगाई सिर्फ 45 करोड़ की, क्योंकि भारत सरकार ने सिर्फ टैक्स डिमांड रेज की थी, इससे ज़्यादा अभी कुछ किया नहीं था। लेकिन देखो केरन एनर्जी के केस में सरकार ने काफ़ी कुछ कर भी दिया था, जैसे उनके डिविडेंड को रोक दिया था, रिफंड जो देना था इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ के द्वारा केरन कंपनी को वो रिफंड रोक लिया गया था, शेयर्स फ्रीज कर लिए गए थे, काफ़ी कुछ एक्शन ले लिया गया था भारत सरकार के द्वारा। तो इसलिए परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने अपने वर्डिक्ट में कहा कि भारत सरकार केरन India कंपनी को 9000 करोड़ रुपए दे, क्योंकि भारत सरकार के एक्शन के कारण केरन कंपनी को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। यह फैसला दिया गया 22 दिसंबर 2020 को परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के द्वारा। वैसे देखो India ने यूके के साथ में बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन की थी और नीदरलैंड के साथ भी हमारी ऐसी ही बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन थी। तो इन दोनों कंपनीज ने आरोप लगाया, वोडाफोन कंपनी ने ये आरोप लगाया कि India ने नीदरलैंड के साथ जो बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन हुई थी उसकी ओब्लिगेशंस को फॉलो नहीं किया, और केरन कंपनी ने आरोप ये लगाया कि India United Kingdom bilateral investment treaty की जो ओब्लिगेशंस थी उसे India ने फॉलो नहीं किया। अब देखो दोनों वर्डिक्ट्स के अगेंस्ट India ने अपील फाइल की है, जबकि जो केरन कंपनी है ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के वर्डिक्ट को इन्फोर्स करवाने के लिए United States, UK, Netherland, Canada, Singapore की कोर्ट्स में इन्होंने केस फाइल किया है केरन कंपनी ने कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के द्वारा जो वर्डिक्ट आया है उसे India फुलफिल करे, इसलिए इस कंपनी ने कई सारे देशों की कोर्ट्स में केस फाइल किया है। अब आपके मन में आया होगा India के कोर्ट्स में क्यों नहीं किया। अब रीजंस काफ़ी हो सकते हैं। हो सकता है कि इस कंपनी को लगता हो कि India की कोर्ट्स में डिले काफ़ी होता है, पब्लिक पॉलिसी काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन है और इंडियन जुडिशरी का जो स्टांस है इस प्रकार के वर्डिक्ट्स को इन्फोर्स करवाने से संबंधित मतलब ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो पास्ट में अच्छा नहीं रहा है, इसलिए इस कंपनी ने India की कोर्ट्स में तो केस फाइल किया नहीं कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के वर्डिक्ट को पूरा करे India, ऐसा India की कोर्ट्स वर्डिक्ट दें, बल्कि दूसरे देशों के कोर्ट्स में केस फाइल करवा दिया उस वर्डिक्ट को इन्फोर्स करवाने के लिए। इंडियन गवर्नमेंट का तर्क देखो ये है कि सरकार के पास सोवरेन पावर्स हैं टैक्स लगाने की, यानी India में कौन सा टैक्स कैसे लगेगा ये डिसाइड करने की पावर्स तो India के सरकार के पास है ना। बट राइटर कहते हैं देखो आप रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स नहीं लगा सकते। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आपने एक, एक स्टार्टअप इस्टेब्लिश किया। अब देखो जब आपने स्टार्टअप इस्टेब्लिश किया तो आपने सारा कुछ देखा कि कितना टैक्स लगेगा। शुरुआत में प्रोविजंस ये थे कि 10% टैक्स लगेगा, लेकिन 3 साल के बाद सरकार ये कह दे कि नहीं आप पे टैक्स 10% नहीं लगना था, 15% लगना था, तो अब आपको 5% और ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा पिछले 3 साल में आपने जो प्रॉफिट कमाया है उसके ऊपर। हालांकि देखो मामला बिल्कुल ऐसा नहीं है वोडाफोन का, लेकिन सिर्फ एक आपको एग्जांपल देने की कोशिश कर रहा हूं कि इस प्रकार से आपके ऊपर कोई रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगा देगा तो आपको कैसा लगेगा। वही इनको लगा केरन और वोडाफोन कंपनीज को। हालांकि देखो ये कंपनीज भी टैक्स इन्होंने बचाया है, बट इन्होंने लूप होल्स का फायदा उठाया है। मेन जो गलती है वो सरकार की है कि आपने समय रहते लूप होल्स को भरा नहीं, जिसका फायदा इन कंपनीज ने उठा लिया। मतलब आपके प्रोविजंस ऐसे होने चाहिए थे ना पहले से कि ये कंपनीज टैक्स को चोरी ना कर पाती। अब वोडाफोन ने अपनी सब्सिडरी कंपनीज की सहायता से टैक्स को बचाया, तो पहले से सरकार को तैयार रहना चाहिए था जैसे दूसरे देशों की गवर्नमेंट्स तैयार रहती हैं। लेकिन सरकार को बाद में इनकी चालाकी पता लग गई और बाद में सरकार ने रिट्रोस्पेक्टिव प्रोविजंस लेके आई, तो फिर तो ये जो दूसरे देशों के साथ में बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज साइन हुई हैं उनका वायलेशन हो जाता है ना। आपके पास सोवरेन पावर्स हैं तो इंटरनेशनल लॉ भी है जिसको आपको फॉलो करना है। बायलेटरल ट्रीटी आपने किसी देश के साथ साइन की है तो उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा।
इसके बाद देखो एक बात ये हो जाती है, हाल ही में कुछ अच्छी चीज़ें निकल के आई, जैसे केरन कंपनी के साथ सरकार ने बातचीत स्टार्ट की कि अरे भैया मिल बैठ के बातचीत से मामला सुलझा लेते हैं, आप क्यों बार बार दूसरे देशों की कोर्ट्स में जा रहे हो इस परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के वर्डिक्ट को इन्फोर्स करवाने के लिए। तो डिस्कशन के दौरान सरकार ने ये ऑफर दिया है कि हमारी एक स्कीम है विवाद से विश्वास, ये टैक्स एमनेस्टी स्कीम है, अगर आप जितना हमने टैक्स डिमांड रेज की थी उसका पचास परसेंट दे देते हो तो फिर बाकी पचास परसेंट हम माफ़ कर देंगे, इंटरेस्ट माफ़ कर देंगे, पेनल्टी माफ़ कर देंगे, सब कुछ माफ़ कर देंगे, तो आप टैक्स डिमांड का सिर्फ पचास परसेंट दे दो। सरकार ने ये ऑफर दिया है। सरकार ने एक और भी ऑफर दिया है कि जो टैक्स लायबिलिटी आपके ऊपर है उसको हम रिकम्प्यूट करेंगे long term capital gain tax के हिसाब से, तो ऐसा होता है तो भी कम टैक्स देना पड़ेगा किरण कंपनी को। तो देखो राइटर कहते हैं बात ये नहीं है कि ये दोनों सॉल्यूशंस अच्छे हैं या फिर नहीं हैं, बात ये है कम से कम सरकार अगर मिल बैठ के बात करती है इन इश्यूज पर और जल्दी से मामला निपट जाता है तो फिर India की रेपुटेशन खराब होने से बच जाएगी, फिर इन्वेस्टर्स आएंगे हमारे देश में। अदरवाइज देखो ऐसे ऐसे मामले सामने आएंगे तो फिर इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करना ही पसंद नहीं करेंगे, उन्हें लगेगा अरे India की जो पॉलिसी है काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन है, ये कभी भी टैक्स लगा देते हैं, रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगा देते हैं, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.